अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। Welcome back to my channel. तो जी आज की वीडियो पहले की तरह बड़ी ज़बरदस्त होने वाली है और जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपकी kitchen की ज़िंदगी, घर की ज़िंदगी हो जाएगी इतनी आसान कि घर के काम करने, kitchen के काम करने आपको बिल्कुल नहीं मुश्किल लगेंगे और घंटों का काम आप कर लेंगे मिनटों में। तो जी बिना टाइम वेस्ट किए चले आ जाते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ और जल्दी से कर लेते हैं हम अपनी टिप नंबर वन को स्टार्ट। और टिप नंबर वन जी मेरी है, हमारे घरों में ऐसे स्टैंड होते हैं। तो जी स्टैंड ये कब होते हैं? ये तब होते हैं जब हमारे मसाला बॉक्स टूट जाते हैं। तो जी मेरे मसाला बॉक्स टूट गए थे और उनको तो जाहिर है कि फेंकना ही फेंकना था, मगर मैंने सोचा इसको ना फेंका जाए, इसका ज़बरदस्त एक ऑर्गेनाइज़र बना लिया जाए और एज अ बास्केट हम इसको कर लेंगे इस्तेमाल। इसमें हम अपनी ग्रोसरी वगैरह रख सकते हैं, साबुन रख सकते हैं या दालें वगैरह पैकेट्स बनाकर रख सकते हैं, जो भी आपने करना हो। बट ये कि हम इसको एज अ बास्केट के तौर पर कर सकते हैं अच्छे तरीके से इस्तेमाल। और एक तरफ जी साबुन वगैरह रख लें, दूसरी तरफ मैच बॉक्स वगैरह रख लें, या मैं मैच बॉक्स रख रही हूँ, आप और कुछ इसमें रखना चाहें तो रख सकते हैं। या फिर जी हम इसमें बोतल्स वगैरह रख सकते हैं, सिरके की बोतल हो गई या कोई कोल्ड ड्रिंक की बोतल हो गई, जो भी हो गया ना, हम kitchen में इसको अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। या आप इसमें ऑयल की बोतल भी रख सकते हैं। और जी इसका ये फ़ायदा होगा कि जब हमने काउंटर टॉप साफ़ करना होगा, इसको आराम से पीछे करेंगे, नीचे से आराम से हम काउंटर टॉप को भी कर सकते हैं जल्दी से क्लीन। और जी इधर आ जाते हैं हम टिप नंबर टू की तरफ। और टिप नंबर टू भी मेरी घर के कबाड़ से ही जुगाड़ है। ऐसे बैग्स हमारे घरों में आते हैं, जब हम कपड़े वगैरह लेकर आते हैं तो क्या करते हैं, कपड़े निकालते हैं, इसको कर देते हैं ज़ाया। मगर अब हम इसको ज़ाया नहीं करेंगे, हम इसको एज अ ऑर्गेनाइज़र इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि घरों में हमारे बिल वगैरह काफ़ी ज़्यादा होते हैं, या कोई कार्ड्स वगैरह होते हैं, बच्चों की फ़ी कार्ड हो गया या कोई ग्लासेस वगैरह के कार्ड हो गए जो हमसे मिस हो जाते हैं जब तक हम इनको संभाल कर अच्छे तरीके से ना रखें। कोई नोटबुक जिसमें हम अक्सर हम बहनें कमेटियाँ वगैरह तो डालती रहती हैं, जिसमें हम कमेटियाँ वगैरह लिख के रखते हैं। तो जी इन सारी चीज़ों को रखने के लिए ना हमें एक ऑर्गेनाइज़र की ज़रूरत होती है। तो मैंने कहा चले ना क्यों ना इसी को हम एज अ ऑर्गेनाइज़र कर लेते हैं इस्तेमाल। सारे बिल और ये मेरे पास ग्लासेस का कार्ड था और ये छोटी मेरी नोट बुक थी, वो सारा कुछ हम इसमें रखेंगे और इसको हम जी हैंग कर देंगे एक दीवार के ऊपर, और दीवार के ऊपर भी हम रखेंगे इसको डोर के पीछे ताकि ये मैस भी क्रिएट ना करे। और ये मेरे पास ऑर्गेनाइज़र है एक छोटा सा, इसके पीछे डबल टेप लगी हुई है। ये आराम से मार्केट से बिल्कुल चीप प्राइस पे हमें मिल सकते हैं और ऐसे छोटे छोटे ऑर्गेनाइज़र ना हमारे पास होने चाहिए। और जी देखिए जी बेकार से बैग से हमने कितना ज़बरदस्त सा जुगाड़ लगाया और इतनी ज़्यादा चीज़ें हमने ऑर्गेनाइज़ करके रख ली। अब जी जब हमें बिल की ज़रूरत होगी या वो कोई कार्ड वगैरह की या नोटबुक की ज़रूरत होगी, आराम में से आराम से इसमें से निकालेंगे और हम इस्तेमाल कर लेंगे। और जी बाकी टिप्स देखने से पहले जो चैनल पर नहीं वो कर लें जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
और जी ये रहेगा भी डोर के पीछे। और जी अब इधर आ जाते हैं हम टिप नंबर थ्री की तरफ। और टिप नंबर थ्री भी मेरी है छोटी सी मगर है बड़ी ज़बरदस्त। जब हम खाना बनाते हैं तो जी हम क्या करते हैं, खाना बनाते हुए जिस चम्मच से हम खाना बना रहे होते हैं हम इसको चूल्हे पे रख देते हैं या काउंटर टॉप पे रख देते हैं, और जब तक कोई प्लेट वगैरह नहीं होती काउंटर टॉप भी गंदा हो जाता है, चूल्हा भी गंदा हो जाता है। एक छोटी सी टिप मैं आपको बताऊंगी, जब आपने चम्मच रखना हो तो आप ऐसे आराम से कढ़ाई के हैंडल में रख दें तो जी ना जी हमारा चूल्हा गंदा होगा, ना काउंटर टॉप गंदा होगा, और ना ही इसके लिए हमें कोई ऑर्गेनाइजर लेना पड़ेगा। और जी इधर आ जाते हैं हम टिप नंबर फोर की तरफ। और टिप नंबर फोर भी है तो छोटी सी मगर है बड़ी ज़बरदस्त। सुबह से लेकर शाम तक हमें घरों में बेशुमार काम होते हैं और जी खाना बनाते हुए प्याज को छीलना और जी लहसुन को छीलना बहुत ज़्यादा होता है मुश्किल। तो जी नाश्ते के बाद जब भी आपने खाना बनाना हो आराम से आप एक बॉल में पानी लें और उसमें डाल दें प्याज जितना आपको खाने में डालना हो, और साथ ही डाल दें लहसुन, और साथ साथ अपने काम करते रहें ताकि जब तक आपने खाना बनाना हो तब तक प्याज को छीलने की भी टेंशन नहीं रहेगी, आंखों में पानी नहीं पड़ेगा और लहसुन भी हमारा हो जाएगा बिल्कुल नरम और जिसको छीलने में एक मिनट लगेगा। और जी इधर आ जाते हैं हम टिप नंबर फाइव की तरफ। और टिप नंबर फाइव जी है मेरी जार के हवाले से। जब हम चीनी से या नमक से जार को भर लेते हैं और स्पून ऐसे जब हम सीधा रखते हैं, स्पून बिल्कुल इसमें फिट नहीं आ रहा होता, जिसकी वजह से जार अच्छे तरीके से बंद नहीं होता, नमी आती है जिसकी वजह से कीड़ियाँ वगैरह भी चीनी के अंदर चली जाती हैं। तो जी आपने सीधे वाले साइड से इस चम्मच को अंदर नहीं रखना, दूसरी उल्टी साइड से चम्मच को अंदर रखें, वो बारीक होगा और ये अच्छे तरीके से जार में चला जाएगा और जार हमारा हो जाएगा अच्छे तरीके से बंद। तो जी इधर आ जाते हैं हम टिप नंबर सिक्स की तरफ। और टिप नंबर सिक्स जी बड़ी ही ज़बरदस्त है। माह रमज़ान मुबारक के में ना सारी औरतों के लिए ये एक तोहफ़ा है। जब भी हमने रोटियां बनानी होती है तो हम क्या करते हैं, वन बाय वन हम एक एक पेड़े को करते हैं। और आपको पता है कि सहरी और इफ्तारी में हमें बहुत ज़्यादा जल्दी होती है और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि आंख नहीं खुलती तो बस जी बागम दौड़ में रोज़ा तो रखना ही होता है, तो एक एक पेड़ा करने पे हमें लगता है काफ़ी ज़्यादा टाइम। तो जी अब हम एक एक पेड़ा नहीं करेंगे, हम एक ग्लास की मदद से एक टाइम में दस से बारह पेड़े भी कर सकते हैं और रोटियां भी बनाते हैं। वो कैसे बना सकते हैं मैं आपको बताती हूँ। और ये छोटी सी है तो टिप, मगर जब आप इसको फॉलो कर लेंगे ना तो माह रमज़ान के आम ज़िंदगी में भी ना आपको इसकी बड़ी सहूलत होने वाली। तो जी मैं इधर आटा ले लूँगी और आटे को हम बिछा लेंगे प्लेट में। आप प्लेट में बिछा लें या काउंटर टॉप पे बिछा लें, जैसे आपको बेहतर लगे। और जी ये है मेरे पास ग्लास, और जी ग्लास को हम खुश्क आटे में एक दफ़ा डिप कर लेंगे। और जी डिप करने के बाद ना अब बस इसको जल्दी जल्दी से आटे में हम गोल गोल घुमाते जाएंगे और आप देखिएगा कि इतना ज़बरदस्त हमारा बन जाएगा पेड़ा। मैं आपको एक प्लेट में दिखा रही हूँ, आप काउंटर टॉप पे आटा बिछाकर जल्दी जल्दी से जितने मर्जी पेड़े एक टाइम में बना सकते हैं।
और जी पेड़ा भी देखें बिल्कुल गोल है, इसको गोल करने की भी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। किसी बड़े ट्रे में बिछा लें या काउंटर टॉप पे आप आटा रख लें और जल्दी जल्दी से ग्लास को घुमाते जाएं और पेड़े बनाते जाएं। और ऐसे ही आप अगर पराठों के लिए भी पेड़े बनाना चाहें तो आप पराठों के लिए भी बना सकते हैं। और जी जो बाकी आटा बच जाए उसको फिर एक दफ़ा से फ्लैट करें और जल्दी जल्दी से ग्लास की मदद से इसमें भी पेड़े आप बना लें। और इधर जी पेड़े तो बन चुके हैं। अब एक टाइम में हम 3 से 4 रोटियां कैसे बेल सकते हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ, ताकि माह रमज़ानुल मुबारक में ना मेरी सारी बहनों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। और जब आप मेरी इस टिप को माह रमज़ानुल मुबारक में फॉलो करेंगे और जब आपका काम सहर और इफ्तार में आसान होगा तो इंशाल्लाह आप मुझे दुआओं में तो ज़रूर याद रखेंगे। और जी बस अब जो 3 से 4 रोटी को हम ना थोड़ा थोड़ा बेल के ना मैं खुश्क आटा आपने ज़रूर डस्ट करना है। और डस्ट करने के बाद जी अब तीनों चारों रोटियों को हम इकट्ठा बेल लेंगे। और जब आप ऐसे 3-4 पराठों को भी इकट्ठा बेलेंगे दूसरी, तो 2 तवे रख के ना आप तकरीबन 10 से 12 रोटियां ना 5 मिनट में बना सकती हैं। जो मैंने आपको तरीका पेड़ा करने का बता दिया, रोटियां बेलने का बता दिया। अब वन बाय वन रोटियों को पकड़ी जाएं और तवे पर डालते जाएं और सेकते जाएं और घर वालों को सहरी और इफ्तार में देते जाएं। और बस ये अब थोड़ा सा हम हाथ के हाथ के ऊपर करेंगे और हम डाल देंगे तवे के ऊपर रोटी को। तो जी मेरी सारी बहनें मेरी इस टिप को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, क्योंकि इससे आपकी रेगुलर लाइफ और माह रमज़ान की लाइफ हो जाएगी बहुत ही आसान। और जी इधर आ जाते हैं अब हम टिप नंबर 7 की तरफ। और टिप नंबर 7 भी मेरी बड़ी ज़बरदस्त है। आज मैं आपको एक बात बताऊंगी कि जब हम मसाला बॉक्सेस खरीदते हैं तो हमें कैसे लेने चाहिए। हमेशा हम ये लॉक वाले मसाला बॉक्स को पसंद करते हैं, जैसे कि मैं पसंद करती थी, बट इसका फ़ायदा बिल्कुल नहीं। 3 से 4 माह नहीं निकलते तो इसके पीछे वाले लॉक टूट जाते हैं, जिसकी वजह से सारे हमारे मसाला बॉक्स हो जाते हैं बिल्कुल ज़ाया। जब भी आप जार लें, ढक्कन वाले लें, इनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है और इससे टाइम भी हमारा काफ़ी ज़्यादा निकल जाता है। और जी इधर आ जाते हैं टिप नंबर 8 की तरफ। और टिप नंबर 8 भी मेरी बड़ी ज़बरदस्त है। हम ब्लेंडर जग तो वॉश करते ही करते हैं जब भी हम इसमें कोई चीज़ बनाते हैं, मगर ये कि हम इसको खोल कर बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते, इसको वॉश नहीं करते। और जी मैं आज सोच रही थी कि मैं इसको वॉश करने लगी थी, मैं आपसे ये टिप शेयर कर दूं कि जब भी हम मसाला बॉक्स को, ये ब्लेंडर जग को ना हम धोते हैं ना, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ना इसकी डिब्बी को उतार के फिर वॉश करें। और ये देखें इसके जग में नीचे देखें कि काफ़ी ज़्यादा खाने के या इसमें कोई मसाला वगैरह अगर हम पीस लेते हैं तो उसके भी काफ़ी ज़्यादा ज़रात लगे हैं। तो जी इसको हम खोल के धोएंगे और गर्म पानी से धोएंगे ताकि जो भी इसमें ज़र्रे वगैरह लगे ना सारे अच्छे तरीके से वॉश हो जाएं। चलें डेली का डेली तो हम ऐसे काम नहीं कर सकते, मगर कम से कम वीक में एक दफ़ा हमें ऐसा ज़रूर करना चाहिए। और जब हम वक्फे वक्फे से kitchen में ऐसे काम करते रहेंगे ना तो आप यकीन करें कि डीप cleaning की हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम डीप cleaning साथ साथ जो kitchen की और कामों की कर रहे हैं। और जी चलें जल्दी से मैं कर देती हूँ टिप नंबर 9 भी आपके साथ शेयर। और जी जब हम कंटेनर वगैरह kitchen में लेते हैं कि खाने के लिए या वैसे यूज़ के लिए, तो हमेशा हमें कंटेनर ऐसे लेने चाहिए जो एक दूसरे के अंदर ही फिक्स हो जाएं। और कंटेनर धोने के बाद भी इसको बिल्कुल गीला फौरी फौरी आप पकड़ के कैबिनेट में ना रख दिया करें। जब भी ऐसे प्लास्टिक के कंटेनर आप लेना, उनको वॉश करने के बाद पहले काउंटर टॉप पे उसको रख दें खुश्क होने के लिए और फिर बाद में आप इसको किसी सूती कपड़े से साफ़ करके फिर रखें, क्योंकि प्लास्टिक के पे, पे भी ना पानी के ऐसे दाग पड़ जाते हैं, फिर कंटेनर्स नए भी हों तो वो पुराने ही नज़र आते हैं। और अब जी सबको हम आपस में कर लेंगे फिक्स। और ऐसे क्या होता है कि स्पेस हमारी काफ़ी ज़्यादा बच जाती है। और ये देखें तीन कंटेनर है, तीनों को हम ऊपर नीचे रखेंगे तो हमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस में भी हमें मदद मिलेगी और ये समेटे हुए भी लगेंगे। तो जी जाते जाते मैं नाम ले लूँ, नाम ले लूँ मेरी उन प्यारी बहनों का जिन्होंने मुझे अच्छे अच्छे कमेंट किए थे।
तो जी जाने से पहले मैं।
तो जी नाम है फूड आइडियाज़ बाय मनाहिल, फौजिया रावलपिंडी से, लाइफ स्टाइल विद आसिया। आपने इनके चैनल को ज़रूर विज़िट करना है। और जी यहीं पे करूँगी आज की अपनी वीडियो का एंड। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।